हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Very good morning to all of you. मेरा नाम है Abhishek Kumar और आज की इस क्लास में बेसिकली हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, तो जैसा कि आपने देखा होगा थंबनेल में कि यहां पर हम Eastern Coastal Plain के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। कल की क्लास में हमने coastal plain of India start किया था, अर्थात यहां पर हमने भारत के तटीय मैदानों को समझना प्रारंभ कर दिया था और इस क्रम में हमने सबसे पहले तो ये जाना था कि एक्चुअल में इन coastal plains का निर्माण कैसे हुआ है। यदि अभी तक आपने ये वीडियोस नहीं देखे हैं कि भाई coastal plains का निर्माण कैसे हुआ, प्रायद्वीपीय भारत का विभाजन, हिमालय और साथ में अन्य जो महत्वपूर्ण टॉपिक अभी तक हो चुके हैं, तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि उसमें मैंने सुपर कंटेंट देने का प्रयास किया हूं। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि यह कंटेंट आपके नॉलेज को एनहेंस करेगा और साथ में आपकी UPSC की जर्नी को ईजी बनाने का प्रयास अवश्य करेगा। तो एक बार जाएं और इस पूरी सीरीज को बिंज वॉच करें और साथ में मुझे सपोर्ट करें, यानी कि यदि आपको ये पूरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आप इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना इसको ना भूलें, अर्थात अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स यहां पर देकर जाएं। सबसे पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि जो भी एस्पिरेंट UPSC की तैयारी प्रारंभ कर रहे हैं या फिर तैयारी प्रारंभ कर चुके हैं, उनके लिए एक बहुत ही अच्छा मौका है कि भाई वो StudyIQ IAS के साथ मिलकर इन P2I batches में ज्वाइन हो सकते हैं और ज्वाइन होने के साथ वो अपनी UPSC की जर्नी को बहुत ही सुगम बना सकते हैं। कारण यह है कि इस P2I batches के अंतर्गत आपको एसआईपी प्रोग्राम, आपको एमआरपी प्रोग्राम अर्थात मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम और साथ में सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम भी अवेलेबल कराया जाएगा। अर्थात प्रीलिमिनरी एग्जाम से पहले यदि आपका टारगेट 2025-2026 है तो आपके प्री होने से पहले आपका प्री का पूरा का पूरा सिलेबस यहां पर कवर अप करा दिया जाएगा, जिसकी क्लासेस शाम को 6 बजे होती हैं और ज्योग्राफी उसमें मैं पढ़ाता हूं। यदि आप ज्वाइन होना चाहते हैं तो एकेबी लाइव कोड का यूज करके, कोड कहां गया, तो आप एकेबी लाइव कोड का यूज करके इस सीरीज के साथ ज्वाइन हो सकते हैं, अर्थात इन P2I patches का पार्ट बन सकते हैं। आप इसके बारे में और अधिक जानना चाहते हैं तो ये कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप यहां पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए अब बिना देरी किए प्रारंभ करते हैं आज का टॉपिक जिसका नाम है Eastern Coastal Plain. चलिए देखिएगा, प्रीवियस क्लासेस में हमने इन Eastern Coastal Plains अर्थात पूर्वी तटीय मैदानों को विभाजित नहीं किया था, अभी तो इनके निर्माण के बारे में समझा था। यानी कि हमने ये जाना था कि जो पूर्वी तटीय मैदान है वास्तविकता में ये निर्गमनकारी बल का परिणाम है, अर्थात ये निर्गमन तट का उदाहरण है। क्लियर। और यहां पर हमने देखा था कि जो पश्चिमी तटीय मैदान है ये एक जलमग्न तट का उदाहरण है, अर्थात कोस्ट ऑफ सबमर्जेंस इन्हें कॉल किया जाता है। कारण क्या है कि एक्चुअल में यदि आप इन दोनों का कंपैरिजन करेंगे तो पश्चिमी तटीय मैदान की चौड़ाई अपेक्षाकृत कम है। कारण यह है कि यहां पर निजमनकारी बल ने जब इस पर फोर्स लगाया तो यह टूटकर अरब सागर में समा गया है। और पूर्वी तटीय मैदान में अपेक्षाकृत यदि आप देखें तो प्रायद्वीपीय भारत का ढाल पूर्व की ओर होने के कारण जितनी भी नदियां हैं ये बंगाल की खाड़ी सागर में अपना मुहाना बनाती हैं और बंगाल की खाड़ी सागर में मुहाना बनाने के कारण ही यहां पर ये डेल्टा का निर्माण करती हैं और अपने द्वारा लाए हुए अवसादों का निक्षेपण ये इस एरिया में करती हैं। दैट इज वाई यहां पर मग्न तट के सहारे ये अवसाद जमते जमते सागरीय क्षेत्र से बाहर आ गया है। दैट इज वाई यहां पर इसकी चौड़ाई अर्थात पूर्वी तटीय मैदान की चौड़ाई आपको अपेक्षाकृत अधिक देखने के लिए मिलती है। अर्थात जो पश्चिमी तटीय मैदान है ये निजमनकारी बल का परिणाम है और ये साथ में एक जलमग्न तट का उदाहरण है। कारण क्या है कि टूटकर ये जलमग्न हो गया है। सेकेंड टर्म कि जो पूर्वी तटीय मैदान है ये एक निर्गमन क्रिया द्वारा निर्मित है और यह जलमग्न तट का उदाहरण नहीं है। पश्चिमी तटीय मैदान की अपेक्षा पूर्वी तटीय मैदान अधिक चौड़ा है। कारण आपको पता है, नदियों के द्वारा बनाया हुआ डेल्टा। अब यहां पर इसी के आगे आज से हम इसके विभाजन पर बातचीत करने वाले हैं। अर्थात यहां पर सबसे पहले मैं इसके विभाजन के बारे में बता देता हूं। मैं पूरी पश्चिमी तटीय मैदान का डिस्कशन भी आज नहीं करूंगा, उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो मैं अलग से लाऊंगा। तो यहां पर केवल और केवल डिस्कशन होने वाला है किसका, इस पश्चिमी तटीय मैदान का, है ना। अब मैं पूरा मैप यहां पर ड्रॉ इसलिए नहीं कर रहा हूं, कारण यह है कि हमने पूरा पेनिनसुलर इंडिया, नॉर्थ इंडिया, ये सब कुछ डिस्कस कर लिया है। चलिए अब मैं यहां पर आता हूं तो देखिएगा ये पश्चिमी तटीय मैदान और पूर्वी तटीय मैदान के संदर्भ में मैंने आपको बताया था कि टोटल नंबर ऑफ 13 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी में फैला है, जिसमें से नंबर ऑफ 9 स्टेट्स आते हैं और नंबर ऑफ 4 आपको यूनियन टेरिटरी अर्थात केंद्र शासित प्रदेशों वाला क्षेत्र देखने के लिए मिलेगा। अब जरा आप मेरी बात ध्यान से सुनिएगा कि यहां पर यदि इस पूर्वी तटीय मैदान की हम बात कर रहे हैं, मैं हेडिंग डाल देता हूं, यदि आप इस पूर्वी तटीय मैदान की बात कर रहे हैं तो अब ये कहां से लेकर कहां तक है, तो जरा ध्यान से सुनिएगा कि पश्चिम बंगाल में हुगली नदी अपना मुहाना बनाती है और यदि हम और आगे चले जाते हैं तो गंगा नदी डेल्टा से ये प्रारंभ होता है और गंगा नदी डेल्टा से प्रारंभ होते हुए ये आता है अंतिम क्षेत्र तक, अर्थात भारत का दक्षिणतम बिंदु जो कि तमिलनाडु में स्थित कन्याकुमारी है, यहां तक ये आपको विस्तृत देखने के लिए मिलेगा। साथ ही यहां पर अब राज्य कितने आ गए, तो एक तो वेस्ट बंगाल आपको देखने के लिए मिला, एक आता है उड़ीसा वाला क्षेत्र और एक आता है आंध्र प्रदेश वाला एरिया। अब याद रखें कि यहां पर अलग अलग राज्यों में इसे अलग अलग नामों से संबोधित किया जाता है। एक काम करता हूं, मैं यहां पर इंडिया का पूरा ही मैप ड्रॉ करता हूं जिसके थ्रू आपको इजिली समझ में आ जाएगा, है ना। तो यहां पर यदि मैं ड्रॉ करूं तो यह है हमारा लद्दाख वाला एरिया, यह है हिमाचल प्रदेश, यह है उत्तराखंड। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं तो यह है सिक्किम, यहाँ से चालू होता है अरुणाचल प्रदेश। जब आप नीचे की ओर आते हैं तो यहाँ पर आपको मणिपुर, मिजोरम होते हुए ये बांग्लादेश वाला एरिया, यहाँ पर मेघालय, ये आता है लद्दाख वाला पोर्शन, यहाँ पर जम्मू कश्मीर एंड पंजाब यहाँ से स्टार्ट होते हुए फिर राजस्थान, गुजरात और गुजरात से नीचे महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला और फिर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और फिर ये है हमारा वेस्ट बंगाल वाला पोर्शन। अब जरा देखिएगा कि एक्चुअल मैं यहाँ पर बताना क्या चाह रहा हूं, तो ऊपर वाले पार्ट को हमने नाम दिया था क्या, ये है हिमालयन रीजन, यहाँ पर आता है नॉर्थ इंडियन प्लेन। अब देखिए यहाँ पर आपको दिखाई देता है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और यहाँ पर वेस्ट बंगाल। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं कि एक्चुअल में जब आप तमिलनाडु वाले एरिया में देखेंगे तो तमिलनाडु में जो Eastern Coastal Plain है इसे वास्तविकता में क्या कॉल किया जाता है। जस्ट अ सेकेंड, तमिलनाडु में जो Eastern Coastal Plain आपको देखने के लिए मिलता है इसे क्या कॉल किया जाता है, तो देखिए यह है तमिलनाडु वाला एरिया। यहां पर इस पूर्वी तटीय मैदान को कहा जाता है कोरोमंडल तट। जब आप इससे आगे बढ़ते हैं तो ये हुआ हमारा कोरोमंडल तट वाला एरिया। जब आप इससे ऊपर जाएंगे तो फिर आपको दिखाई देगा आंध्र प्रदेश वाला एरिया और ये कहलाता है उत्तरी सरकार तट या फिर नदन सरकार तट, इसको नाम दिया जाता है नदन सरकार कोस्ट। और जब आप इससे ऊपर जाते हैं तो इससे उत्तर की ओर आपको यहां पर दिखाई देता है उड़ीसा वाला portion, that is called Utkal तट। Is that clear, है ना। तो ये तीन तट हैं बेसिकली, सबसे नीचे आता है कोरोमंडल और सबसे ऊपर आपको देखने के लिए मिलेगा बेसिकली उत्कल तट। अब यहां पर हम एक एक तट को अच्छे से समझना प्रारंभ करेंगे। जैसे कि सबसे पहले हम उत्कल तट से प्रारंभ करेंगे, कारण यह है कि यह सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे बड़ा है। फिर हम उत्तरी सरकार पर आएंगे और फिर सबसे छोटा यानी कि महत्वपूर्ण तो है परंतु इसमें सबसे छोटा तट आता है कोरोमंडल, तो फिर हम लास्ट में उसका डिस्कशन करेंगे। अब यहां पर याद रखिएगा कि उत्कल तट आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण तट निकलकर सामने आता है, कारण अभी आपको समझ में आ जाएगा। यानी कि अब मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि भाई यदि आपके पास एटलस है तो आप एटलस लेकर बैठें, और यदि एटलस नहीं है तो कोई बात नहीं है, यहां पर जैसी ही मैं मैपिंग बना रहा हूं आप एज it is वैसी मैपिंग करते जाएं। और यदि इतना भी नहीं कर पा रहे हैं तो आप बस इतना कर लें कि यहां पर इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। तो जितनी भी वीडियोस होती हैं, जितने भी वीडियोस हम लोग अपलोड करते हैं या फिर लाइव सेशन होते हैं, उसके पश्चात इसकी पीडीएफ इस टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दी जाती है, तो आप इस टेलीग्राम को डाउनलोड कर लें। अब यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि भाई आप इसका पीडीएफ, इसका प्रिंट आउट निकलवाते हैं या फिर बाद में इत्मीनान से बैठकर इसको आराम से ड्रॉ करते हैं, यह आपके ऊपर डिपेंड है। परंतु मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी कि इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के पश्चात यहां से पीडीएफ डाउनलोड जरूर कर लें, ये आपके लिए सहूलियत का विषय बन जाएगी। क्लियर। और ये पूरी series UPSC CSE point of view से काफी इंपॉर्टेंट है, परंतु यहां पर ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एक स्टेट पीसीएस वाले स्टूडेंट इसे नहीं देख सकते। सभी सर और सभी मैम इसको अच्छे से वॉच कर सकते हैं। इवन ये कहीं ना कहीं आपकी हेल्प ही करेगा और एक एक्स्ट्रा लेवल कंटेंट ही आपको प्रोवाइड होगा इस वीडियो से। Is that clear? चलिए बिना देरी किए अब हम प्रारंभ करते हैं आज का टॉपिक, यानी कि ये उत्कल तट से हम इसको समझना प्रारंभ करेंगे। यदि उत्कल तट को मैं ड्रॉ करना चाहूं तो देखिएगा ये हमारा उड़ीसा वाला रीजन, मैं पूरे एरिया को ड्रॉ यहां पर नहीं कर रहा हूं, यहां पर मैं केवल और केवल ड्रॉ करने का प्रयास कर रहा हूं उत्कल तट को। अब जब आप नीचे की ओर आते हैं तो यहीं उत्कल तट पर आपको एक लेक भी देखने के लिए मिलती है और that is called, ये हमारी चिल्का लेक या फिर चिल्का झील। अब इसको इतना ही रहने देते हैं, ठीक है, या फिर इसको मैं नीचे तक ले आता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। परंतु याद रखें यहां पर मैंने उड़ीसा का पूरा का पूरा मैप स्ट्रेच कर दिया है, यानी कि खींच दिया है। अब देखना यहां पर जो जो बातें मैं आपको बताते जा रहा हूं वो सभी बातें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, परंतु उत्कल तट के बारे में कुछ जनरल इंफॉर्मेशन मैं यहां पर आपके साथ साझा अवश्य करूंगा। तो उत्कल तट ये कहां का है? तो एक प्रकार का ये निर्गमन क्रिया के द्वारा निर्मित है, उड़ीसा राज्य में आता है। और साथ में यहां पर आपको बहुत सारी, बहुत सारी तो नहीं, परंतु वहां महत्वपूर्ण नदियां अपना मुहाना बनाती हुई देखने के लिए मिलती हैं, जैसे कि वैतरणी है, ब्राह्मणी है, महानदी है, दाया है, ऋषिकुल्या है। ये सभी नदियां इसी उत्कल तट पर ही अपने डेल्टा का निर्माण करती हैं, अर्थात अपने अवसादों को लाकर इस एरिया में ये छोड़ती हैं। परंतु यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि याद रखें ये जो उड़ीसा राज्य है, ये उड़ीसा राज्य अपने मैंग्रोव प्रबंधन के लिए जाना जाता है, अर्थात मैंग्रोव मैनेजमेंट के लिए जाना जाता है। अब ये मैंग्रोव मैनेजमेंट क्या होता है? तो याद रखें कि एक प्रकार की ये न्यूमेटोफोर्स वाली वनस्पतियां हैं, अर्थात ये समुद्री खारे पानी की वनस्पतियों में ये गिनी जाती हैं। अब ये समुद्री खारे पानी की वनस्पतियों का अर्थ क्या होता है भाई? तो I think आप एनवायरमेंट जब पढ़ते हैं तो एनवायरमेंट के कंटेक्स्ट में हर वनस्पति यानी कि हर पेड़ पौधे का अपना एक महत्व होता है। वनस्पति का मतलब यह नहीं कि इससे दवाई बनाई बनाई जा रही हो भाई, है ना। वनस्पति का यहां पर अर्थ निकल के आता है भाई किसी भी प्रकार के बायोडायवर्सिटी से संबंधित पेड़ अथवा पौधे। तो एक प्रकार की ये खारे पानी की वनस्पति है यह मैंग्रोव वन। और इसकी विशेषता क्या है? तो आज वर्तमान में इन मैंग्रोव वनों को काटकर जहां पर एक और sea facing flat, sea facing hotels बनाए जा रहे हैं, वहां पर यह पूरा उड़ीसा राज्य इन मैंग्रोव वनों के प्रबंधन पर कार्य कर रहा है और ऐसा वैसा नहीं, तेजी से कार्य कर रहा है और बड़ी जागरूकता के साथ वर्क कर रहा है। अब इसका कारण क्या है? तो इसके लिए अब आप समझना चालू करें इस उत्कल तट की लोकेशन कि यहां पर ये जो पश्चिम पूर्वी तटीय मैदान है, इसके दूसरी ओर यानी कि बिल्कुल जस्ट सामने आपको बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी सागर देखने के लिए मिलेगा। और I think आपको पता होगा कि अरब सागर की अपेक्षा बंगाल की खाड़ी सागर में आने वाले चक्रवातों की संख्या, चक्रवातों की इंटेंसिटी बहुत ज्यादा होती है। तो ये हिट करते हैं बेसिकली पूर्वी तटीय मैदान वाले एरिया को, और जब हिट करते हैं तो ये अधिक विनाशकारी भी होते हैं। किसके संदर्भ में? पूर्वी तटीय मैदान के कंटेक्स्ट में। तो इसके लिए ये उड़ीसा राज्य सरकार मैंग्रोव प्रबंधन करती है। कारण यह है कि ये इनकी जो जड़ें होती हैं ये एक्चुअल में इन्हों, इनको कहा जाता है न्यूमेटोफोर्स, अर्थात खारे पानी की जड़ें या फिर खुत्थी नुमा जड़, है ना, इसका हिंदी रूपांतरण जब आप करेंगे तो ये आपको मिलेगा खुत्थी नुमा जड़। हिंदी माध्यम के छात्रों को मैं बार बार ये एडवाइस देता हूं कि सर और मैम आप अपनी हिंदी की वोकैब पर ध्यान दें, यानी कि यदि मैंने यहाँ पर इंग्लिश तो नहीं लिखी है, मुझे इंग्लिश लिखना भी था, यदि न्यूमेटोफोर्स मुझे लिखना था तो मैंने उसको हिंदी देवनागरी में लिखा है, तो आप अपनी हिंदी पर ध्यान दें, यानी कि इसी को आप और कितने टर्म्स यूज कर सकते हैं इसको एनहेंस करें। कारण यह है कि इंग्लिश माध्यम के छात्रों का रिजल्ट अच्छा होने का परिणाम ये कारण ये होता है कि बेसिकली वो अपनी वोकैब को ध्यान में रखते हैं, है ना, हर दम कोई नई वोकैब यूज करते हैं, परंतु हिंदी माध्यम के छात्रों के साथ ऐसा नहीं है, जो वोकैब प्रारंभ से चली आ रही है उसी को बस यूज करना है। तो आप अपनी वोकैब पर ध्यान दें, ये मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट करता हूं, हर वीडियो में रिक्वेस्ट करता हूं। Is that clear? चलिए अब प्रारंभ करते हैं कि यहां से इस पूरे तटीय मैदान को समझना। देखिएगा कि जब आप इस तटीय मैदान को समझने का प्रयास करेंगे तो एक्चुअल में सबसे ऊपर वाले एरिया में सबसे ऊपर आपको दिखाई देता है बालासोर, है ना, सबसे ऊपर आपको दिखाई देता है इस एरिया में, दैट इज बालासोर, और इसी के नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा दैट इज चांदीपुर। अब एक्चुअल में याद रखें कि जो चांदीपुर है ये थोड़ा सा बंगाल की खाड़ी सागर की ओर है और ये जो बालासोर है ये थोड़ा सा पीछे है, ठीक है। यहां पर मैं नोट डाउन भी कर देता हूं कि ये हमारा बालासोर और ये आपको देखने के लिए मिलेगा चांदीपुर। अब ये क्यों जाने जाते हैं, तो बेसिकली आप याद रखिएगा कि ये बालासोर और चांदीपुर ये दोनों ही जाने जाते हैं अपने उच्च ज्वार व निम्न भाटे के लिए, है ना, उच्च ज्वार व निम्न भाटे के लिए। अर्थात यहां पर ज्वार और भाटे के मध्य में जो दूरी है ये सॉरी जो डिस्टेंस है ये बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, लगभग पांच किलोमीटर का डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलेगा यहाँ के ज्वार और भाटे में। क्लियर? तो ये जाने जाते हैं बेसिकली उच्च ज्वार व भाटे के लिए। मैं यहाँ पर नोट डाउन भी कर देता हूं। जब आप इसी के दक्षिणी भाग में आते हैं अर्थात नीचे आते जाते हैं तो अब आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगा एक पोर्ट जिसका नाम है basically Dhamra port, Dhamra port या फिर धामरा बंदरगाह। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है, तो याद रखें इसका डायरेक्टली कनेक्शन है ऑलिव रेडले कछुओं के साथ, यानी कि यहां पर यह है हमारा धामरा पोर्ट। और वर्तमान में ये बहुत ज्यादा चर्चा में भी रहा था, और चर्चा में रहने का कारण क्या है, अब आप मुझे बताएंगे कि ये धामरा पोर्ट एक्चुअल में किस कंपनी के द्वारा बनाया जा रहा है, है ना, किसके अंडर में ये वर्क चल रहा है। चलिए मैं ही बता देता हूं। तो याद रखिएगा कि ये जो धामरा पोर्ट है ये बेसिकली अडानी ग्रुप के द्वारा यहां पर पोर्ट का निर्माण किया जा रहा है। परंतु जब इस पोर्ट का निर्माण किया जा रहा था तो इसमें सबसे बड़ी समस्या ये देखने के लिए मिली थी कि कुछ पर्यावरणविद यहां पर आए और उन्होंने इसको इस पूरे पोर्ट के खिलाफ एक्शन लेने की बात कही थी सुप्रीम कोर्ट को। कारण यह था कि यह धामरा पोर्ट जिस स्थान पर है वह स्थान जाना जाता था ऑलिव रेडले कछुओं के प्रजनन केंद्र के लिए, अर्थात ऑलिव रेडले कछुए यहां पर अपनी नेस्टिंग किया करते थे, अपने अंडे दिया करते थे। तो याद रखें कि यह पूरा क्षेत्र कालांतर में, अभी नहीं भूतकाल में यह जाना जाता था ऑलिव रेडले कछुए के प्रजनन केंद्र के लिए। और ये ऑलिव रेडले कछुए एक्चुअल में होते क्या है, इनकी विशेषता क्या है, तो याद रखें कि वर्ल्ड के सबसे छोटे कछुओं में से एक, यानी कि जिनका साइज बहुत कम होता है, उनमें से ये एक है। ये रहते हैं आर्कटिक वृत्त के पास, क्लियर, यानी कि रहते हैं ये ध्रुवों के पास, और यह प्रजनन करने के लिए आते हैं इस एरिया में। मतलब कि आप सोचें कि कितना ज्यादा ट्रेवल कर कर ये यहां तक आते हैं, क्लियर। इसके लिए इस क्षेत्र को बचाने की बात कही गई थी कुछ पर्यावरणविद के द्वारा, और हमारे सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को माना भी था। अब यहां पर पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू को नजर ना रखते हुए हम डायरेक्टली ज्योग्राफी के अनुसार यदि हम बात करें तो ये जरूरी भी था कि इनके प्रजनन केंद्र को बचाया जाए, इसीलिए इस पर रोक लगाई गई। और फिर रोक लगाने के तहत फिर बोला गया कि पहले इन ऑलिव रेडले कछुओं का प्रजनन केंद्र किसी और स्थान पर स्थानांतरित किया जाए, और फिर स्थानांतरित किया गया एक्चुअल में भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान में। दैट्स वाई फिर बाद में यहां पर कार्य प्रारंभ हुआ और फिर धामरा पोर्ट जो आज वर्तमान कैटेगरी में हमको देखने के लिए मिल रहा है, जिस सिचुएशन में हमको देखने के लिए मिल रहा है, उस सिचुएशन तक ही आया। Is that clear? चलिए अब जब आप इसी के आगे बढ़ते हैं तो देखना सबसे ऊपर आपको मिला बालासोर, बालासोर के नीचे चांदीपुर, और ये दोनों ही जाने जाते हैं उच्च ज्वार और निम्न भाटे के लिए। और फिर इससे आगे आने पर आपको देखने के लिए मिला धामरा पोर्ट, और जब आप इससे भी आगे आएंगे देखिएगा इसी के दक्षिण में देखने के लिए मिलता है इस एरिया में बेसिकली भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान। यह है भीतरकनिका क्षेत्र। यदि आपको एटलस में मिल रहा हो तो ये बहुत अच्छी बात है, है ना, अदरवाइज आप यहां से भी इसको ड्रॉ कर सकते हैं। यह है भीतरकनिका क्षेत्र। अब इसके बारे में समझने से पूर्व हम दो बातों पर फोकस करते हैं कि यहाँ पर कुछ नदियां हैं, एक तो है ना, यहाँ पर कुछ नदियां हैं जो कि अपना मुहाना बनाती हैं। अब ये रिवर्स कौन कौन सी हैं तो जरा ध्यान से देखिएगा कि पीछे से कुछ रिवर्स आ रही हैं और जिनमें सबसे ऊपर है हमारी बैतरणी रिवर, यह है बैतरणी नदी। बैतरणी के पश्चात आपको देखने के लिए मिलेगी नीचे की ओर, दैट इज यह है ब्राह्मणी, बैतरणी, ब्राह्मणी, और एक और आती है जो कि दंडकारण्य पठार की मेन रिवर मानी जाती है, दैट इज ये है हमारी महानदी वाला क्षेत्र। और ये तीनों ही नदियां जाती हैं और अपना मुहाना बनाती हैं, अपना माउथ क्रिएट करती हैं इस एरिया में, अर्थात इस भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान के आसपास वाले क्षेत्रों में। तो याद रखें कि यहां पर जब नदियां मुहाना बना रही हैं तो यह क्षेत्र बेसिकली जाना जाता है बहुत अधिक उपजाऊ मृदा के लिए, यानी कि बेसिकली यहां पर जो उपजाऊ मृदा, क्योंकि नदियों के द्वारा लाई हुई मृदा होती है जलोढ़ मृदा, और यहां पर यदि अवसादों के जमाव हो रहा है तो अवसादों के जमाव के परिणाम स्वरूप आप पाएंगे कि यहां जलोढ़ मृदा का विस्तार है। तो कुछ खाद्यान्नों की कृषि भी यहां पर देखने के लिए मिलेगी, परंतु याद रखें कि उतनी अधिक नहीं मिलती है, है ना, उतनी अधिक कृषि यहां पर देखने के लिए नहीं मिलती, परंतु हां मृदा यहां की उपजाऊ है। पूरे पूर्वी तटीय मैदान की मैं बात नहीं कर रहा, केवल और केवल इस डेल्टाई क्षेत्र की मैं बात कर रहा हूं, है ना, पूरे पूर्वी तटीय मैदान और पूर्वी घाट की तो मैं बात ही नहीं कर रहा। आप टॉपिक को ध्यान से समझें, ये पूर्वी तटीय मैदान है, ना कि पूर्वी घाट पर्वत। मैं आंध्र प्रदेश के मध्य वाले एरिया की बात नहीं कर रहा हूं, जहां पर चित्तूर वगैरह है वहां की मैं बिल्कुल बात नहीं कर रहा हूं, मैं तटीय मैदानों की बात कर रहा हूं। Is that clear? और जब आप इसी को आगे देखेंगे तो यहीं पर अब देखिएगा, मैं इसकी नेमिंग कर देता हूं कि ये कौन कौन सी हैं। उत्तर से दक्षिण की ओर आपको ऑर्डर याद रखना है इनका। सबसे ऊपर आपको दिखाई देती है दैट इज कॉल्ड वैतरणी, यह है वैतरणी रिवर। वैतरणी के पश्चात हमें देखने के लिए मिलती है Brahmani, that is called Brahmani river. और ब्राह्मणी के पश्चात हमें मिलती है महानदी, यानी कि ये इतनी नदियां हैं जो कि मुहाना बनाती हैं इस उड़ीसा वाले क्षेत्र में, और वो भी कहां पर, तो ये बेसिकली मुहाना बना रही हैं इस भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान वाले एरिया में। अब जहां पर भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान आपको दिखाई दे रहा है, आई थिंक कुछ चीजें एटलस में ना मिले तो घबराने की बात नहीं है। यहां पर भीतरकनिका के आसपास आपको एक एरिया भी नजर आएगा, या फिर मैं यूं बोलूं कि यहां पर आपको एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी देखने के लिए मिलेगी। और कौन सी है ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो बेसिकली यहां पर आपको देखने के लिए मिलती है घेर माता, है ना, घेर माता वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये किससे संबंधित है, तो ये इसी भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित है। अब इसी के अलावा आप याद रखें कि ये भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, भीतरकनिका नेशनल पार्क क्यों फेमस है, तो यहां पर यह मेनली जाना जाता है एक तो ऑलिव रेडली कछुओं के प्रजनन केंद्र के लिए, जो कि पहले था धामरा, अब बन चुका है क्या ये भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान। इसके अलावा आप याद रखें कि यह क्षेत्र जाना जाता है मेनली, यह क्षेत्र जाना जाता है मेनली खारे पानी के महामगरमच्छ के लिए, ठीक है। अब मैं यहां पर खारे पानी का महामगरमच्छ नहीं लिख रहा हूं, यहां पर मैं लिख रहा हूं क्रोकोडाइल। कारण यह है कि यहां पर मैं हिंदी भाषी या फिर हिंदी माध्यम के स्टूडेंट को बार बार बोलता हूं कि आप हिंदी का ही प्रयोग करें, परंतु समझाने के लिए मैं आपके ये प्रयोग कर रहा हूं क्रोकोडाइल। और यदि मैं क्रोकोडाइल के बारे में बात करूं तो याद रखना there are three types of crocodile. एक होता है इंडियन सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, अर्थात भारतीय खारे पानी का महामगरमच्छ। और याद रखें कि ये विश्व में जीवित सबसे बड़ा मांसाहारी जीव है, विश्व का जीवित और सबसे बड़ा मांसाहारी जीव है। कारण यह है कि इसमें नर की लंबाई लगभग आपको 27 फीट तक देखने के लिए मिलती है, इतना विशालकाय जीव होता है। यह है खारे पानी का महामगरमच्छ। अब बट ऑब्वियस है कि ये पाया कहां पर जाता होगा, तो आप याद रखें कि ये एक तो ये उत्तरी ऑस्ट्रेलिया है ना, और साथ में दक्षिण पूर्व एशिया, और भारत में ये कहां कहां पाया जाता है, तो सुंदरबन डेल्टा, सुंदरबन के अलावा ये Andaman Nicobar group of island और भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान में आपको देखने के लिए मिलता है। क्लियर।
इसी के पश्चात आप यहां पर पाएंगे कि खारे पानी के महामगरमच्छ के अलावा यहां पर एक और मगरमच्छ होता है जिसको कहा जाता है मगर, इंग्लिश में मगर क्रोकोडाइल, या फिर इसे ही सामान्य भाषा में कहा जाता है मगरमच्छ। अब ये हम सामान्यतः जानते हैं कि ये मगरमच्छ कैसा होता है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक और इसका टर्म होता है, एक और इसका प्रकार होता है जिसे कहा जाता है घड़ियाल। और ये घड़ियाल बेसिकली रहता है कहां पर, जैसे सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल निवास करता है खारे पानी में, ठीक उसी प्रकार ये जो घड़ियाल है ये निवास करता है फ्रेश वाटर में, अर्थात that is ताजे पानी में। और जब ये फ्रेश वाटर में निवास करता है तो याद रखिएगा कि ये भारत में कुछ ही नदियों में आपको स्थित देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि मैं उत्तर भारत का विशाल मैदान जब आपको पढ़ा रहा था तो वहां पर मैंने आपके साथ एक जानकारी साझा की थी कि एक्चुअल में एक नदी है रामगंगा, और रामगंगा के अलावा एमपी वाले में आपको एक रिवर देखने के लिए मिलेगी दैट इज कॉल्ड चंबल, है ना। रामगंगा, चंबल, इसी प्रकार केन, इन नदियों में देखने के लिए मिलता है, है ना, ये घड़ियाल वाला, ये घड़ियाल जीव। और इसी प्रकार यदि हम बात करते हैं तो एक टाइम पर ये घड़ियाल पूरी की पूरी नॉर्थ इंडियन रिवर्स में देखने के लिए मिलता था, परंतु ये तीनों ही कैटेगरी का बहुत तेजी से शिकार होता है और शिकार के कारण वर्तमान में ये खतरे में है। और यदि आपको याद रखना हो तो यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह भी आती है कि जब हमने इन स्पीसीज की बात की है तो इनका IUCN स्टेटस ये क्या होता है, तो यदि वर्ल्ड में कोई भी स्पीसी खतरे में है तो उसको International Union for Conservation of Nature एक टैग प्रदान करता है ताकि वर्ल्ड में उसकी स्थिति ज्ञात की जा सके कि सर इसको वास्तविकता में संरक्षण की आवश्यकता है अथवा नहीं है, और यदि आवश्यकता है तो कितनी आवश्यकता है, इसके लिए वो एक टैग प्रदान करता है। ठीक उसी प्रकार यहां पर इस खारे पानी के महामगरमच्छ को टैग दिया गया है एलसी अर्थात लीस्ट कंसर्न। बट याद रखें कि आज से एक साल बाद यदि आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, अर्थात अपलोडिंग डेट है उससे एक साल बाद यदि आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो वहां पर हो सकता है कि उस टाइम तक इनका आईयूसीएन स्टेटस चेंज हो गया हो। तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये एनवायरनमेंट हमेशा अपडेट होता रहता है, तो आप जब भी ये वीडियो देख रहे हैं तो एक बार उठाकर मोबाइल सर्च कर लें। क्लियर। अभी इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो लीस्ट कंसर्न है। यदि आप मगरमच्छ की बात करेंगे तो ये आपको दिखेगा वीएन अर्थात दैट इज वनरेबल. और जब आप यहां नीचे आते हैं तो घड़ियाल का है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, अर्थात इसको बहुत अधिक संरक्षण की आवश्यकता है। सी, वीएन और एलसी ये आपको याद रखना है। एग्जाम में जब ये आपसे पूछा जाएगा, और ऐसे क्वेश्चन आते ही हैं, ऐसे क्वेश्चन की आने की संभावना बहुत अधिक होती है UPSC एग्जाम में, खासकर करंट बेस। तो यहां पर यदि आपने मैपिंग के थ्रू इसको समझा है तो मैपिंग के थ्रू आपको इजीली अंडरस्टैंडिंग हो जाती है कि भाई कौन सा क्षेत्र कहां पर है, और एक ही स्थान पर आप बहुत सारे डायमेंशन कवर अप कर लेते हैं। दैट इज वाई यहां पर मैपिंग इज मस्ट इंपॉर्टेंट यदि आप एक UPSC एस्पिरेंट हैं और साथ में UPSC और साथ में स्टेट पीसीएस, और यदि मान लीजिए आपके सब्जेक्ट आपके सिलेबस में ज्योग्राफी है, तो चलिए प्रारंभ करते हैं कि जब आप भीतरकनिका से अब नीचे आएंगे तो अब आपको और क्या-क्या देखने के लिए मिलेगा। देखिएगा कि जब आप भीतरकनिका के नीचे देखते हैं तो यहां पर आपको एक और प्लेस देखने के लिए मिलेगी। एक्चुअल में यहां पर दूर लग रही है परंतु एटलस में ये काफी नजदीक होगी। इसे कॉल किया जाता है केंद्रापारा। ये प्लेस है केंद्रापारा। और ये केंद्रापारा क्यों फेमस है भाई? तो यहां पर याद रखें कि ये भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान है और भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान के कारण यह केंद्रापारा जिला एक ऐसी प्लेस बन गया है विश्व में जहां पर आपको मगरमच्छ की तीनों ही प्रजातियां एक साथ देखने के लिए मिलती हैं, यानी कि एक ही घर में नहीं रहती, परंतु हाँ इस केंद्रापारा जिला में आपको मगरमच्छ की तीनों प्रजातियां देखने के लिए मिलती हैं। That is why यह Kendrapara is important for your exam. Clear? तो यहां पर मैं लिख भी देता हूं इसको कि ये मगरमच्छ की तीनों प्रजातियों के लिए जाना जाता है। इसके नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा पारादीप, यह है हमारा पारादीप वाला क्षेत्र। पारादीप से नीचे कोणार्क, यह है पारादीप। पारादीप से नीचे आपको मिलता है कोणार्क और कोणार्क से भी दक्षिण में आपको मिलता है पुरी। अब I think आपको ये ज्ञात होगा कि ये क्षेत्र किस लिए जाने जाते हैं। क्लियर? और यदि नहीं है तो चलिए एक बार हम पढ़ना चालू करते हैं इसको कि सबसे ऊपर आपको देखने के लिए मिल रहा है that is Paradip. Just a second, यह है पारादीप वाला क्षेत्र। अब मैं यहां पर नहीं लिख रहा हूं, कारण यह है कि यहां पर मुझे और कंटेंट पुट करना होगा, तो यहां पर मैं लिखता हूं पारादीप के बारे में। और यदि पारादीप को हम समझें तो कुछ नहीं है, यह एक प्रकार का मिनी पोर्ट है, अर्थात ये मिनी बंदरगाह की कैटेगरी में आता है, बस। क्लियर? तो यहां पर ये क्या है, मिनी पोर्ट में लिख भी देता हूं। यहां पर जब आप नीचे की ओर आते हैं तो नीचे बेसिकली आपको देखने के लिए मिलेगा that is Konark, यह है कोणार्क और ये आता है पुरी वाला क्षेत्र। अब I think आपको पता होगा कि ये कोणार्क मेनली क्यों जाना जाता है। तो यहां पर एक सन टेम्पल स्थित है, पता है ना आपको, यहां पर सन टेम्पल स्थित है। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यदि हम समझना चालू करें तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये पूछा गया क्वेश्चन है कि क्या कर्क रेखा सूर्य मंदिर से पास होती है। तो वहां पर हम आठ उंगलियां लेकर बैठते हैं कि भाई यहां पर उड़ीसा से कर्क रेखा पास नहीं होती, तो उड़ीसा में जो कोणार्क है अर्थात सेवन हॉर्सेस वाला जो सन टेम्पल है, यहां से भी कर्क रेखा पास नहीं होती है। परंतु याद रखिएगा कि भारत में एक सूर्य मंदिर नहीं है, भारत में एक से अधिक सूर्य मंदिर है। मेरी एक्सपेक्टेशंस आपसे ये है कि आप यह बताएं कमेंट सेक्शन में कि एक्चुअल में भारत में कितने सूर्य मंदिर हैं। और गुजरात में भी एक सूर्य मंदिर आपको दिखाई देगा, गुजरात के मोडेरा वाले भाग में। तो ये मोडेरा के सूर्य मंदिर से गुजरती है। तो यदि आप आंसर पुट करेंगे तो याद रखिएगा कि यदि आपसे पूछा जाए कि क्या कर्क रेखा भारत के सूर्य मंदिर से होकर पास होती है, तो यस, परंतु कोणार्क से नहीं, ये गुजरात के मोडेरा पर स्थित सूर्य मंदिर से पास होती है, ग्वालियर में भी है। क्लियर? अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि भारत में कितने सूर्य मंदिर एक्चुअल में आपको दिखाई देते हैं या फिर कितने सूर्य मंदिर स्थित हैं। जिस प्रकार ये जो पाराद्वीप है ये मिनी पोर्ट है और मिनी पोर्ट के साथ साथ याद रखिएगा कि यहां पर भी ऑलिव रेडले कछुओं की एक प्रजाति आपको देखने के लिए मिलती है। ठीक इसी प्रकार यदि आप पुरी में जाते हैं तो पुरी किस लिए जाना जाता है, तो आई थिंक आपको मालूम होगा कि यहां पर एक नाम बहुत ज्यादा फेमस है, that is called Jagannath Puri. तो ये जगन्नाथ पुरी के लिए जाना जाता है। बताइए अच्छा आप मुझे कि ये विष्णु भगवान है या फिर कोई और है, है ना, ये एक्चुअल में कौन से भगवान के रूप माने जाते हैं, यह भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मैंने बोला था कि यहां पर आप पॉलिटिक्स को छोड़कर यदि पढ़ाई करते हैं तो आपको ज्यादा बेटर तरीके से अंडरस्टैंड होगा। तो यहां पर पॉलिटिक्स को छोड़कर हम डिस्कशन करेंगे बेटा। जब आप इसी के नीचे आते हैं तो ये मिलती है अब आपको एक लेक जिसको कॉल किया जाता है बेसिकली, ये है हमारी चिल्का लेक। समझ जाएंगे, समझ जाएंगे ना आप कि मैंने कैसे लिखा है, ये हमारी चिलिका लेक। और यदि हम बात करें इस चिलिका लेक की तो ये याद रखें कि ये भारत ही नहीं पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी, तो यहां पर आपको देखने के लिए मिलेगी चिल्का लेक। और चिल्का लेक के बारे में यदि हम अध्ययन करें तो याद रखिएगा कि ये जो चिल्का लेक है ये भारत ही नहीं अपितु पूरे एशिया की सबसे बड़ी और वर्ल्ड की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील आती है, अर्थात that is saline water lake, खारे पानी की झील है। और खारे पानी की झील का इसमें इंडिया के कंटेक्स्ट में यदि हम बात करें तो इंडिया में फर्स्ट नंबर पर है, फर्स्ट इन इंडिया। और यदि इन एशिया के कंटेक्स्ट में हम बात करें तो एशिया में भी ये फर्स्ट ही आती है, है ना। और यदि वर्ल्ड के कंटेक्स्ट में हम बात करते हैं तो वर्ल्ड में ये दूसरी सबसे बड़ी है। क्लियर है भाई? जब आप इससे आगे बढ़ेंगे तो ये चिल्का लेक बेसिकली क्या इसीलिए इंपॉर्टेंट है? नहीं, इसके अलावा और भी इसके कई महत्व हैं। जैसे कि जब आप चिल्का लेक को देखेंगे तो यहाँ पर एक रिवर है जो कि अपना मुहाना बनाती है, और इस रिवर को बेसिकली क्या कॉल किया जाता है, तो देखना कि पीछे से एक रिवर आपको आती हुई प्रतीत होगी, और दैट इज, सॉरी यहाँ पर स्पेस नहीं है तो मैं इसको छोटा सा ही बना देता हूं, आई थिंक आप समझ जाएंगे, है ना। इस रिवर को कॉल किया जाता है बेसिकली दाया रिवर। ये है हमारी दाया रिवर। और ये दाया रिवर क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये डायरेक्टली कनेक्टेड है अशोक के कलिंग युद्ध से। यानी कि आपने ये सुना होगा कि अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ, बौद्ध धर्म को अपनाया, तो एक्चुअल में क्यों अपनाया था? तो याद रखिएगा कि जिस रक्त तप्त नदी को देखकर उनका हृदय परिवर्तन हुआ था वो डायरेक्टली थी कौन सी? यही दाया नदी। क्लियर? और यहां पर याद रखिए कि यही इसी एरिया में ये जो दाया नदी मुहाना बना रही है, इसी चिल्का लेक के भीतर वाले पार्ट में आपको एक आइलैंड भी देखने के लिए मिलेगा, है ना, एक द्वीप भी देखने के लिए मिलेगा। और इस द्वीप को बेसिकली क्या कॉल किया जाता है, तो इसे कहा जाता है नलबाना, है ना, यह है नलबाना क्षेत्र। और ये नलबाना क्षेत्र जाना जाता है अपने पक्षी अभ्यारण्य के लिए। तो यहां पर आपको देखने के लिए मिलेगा नलबाना पक्षी विहार। और ये नलबाना पक्षी विहार क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहां पर मैं बर्ड लाइफ सेंचुरी लिखता हूं डायरेक्टली, है ना, यानी कि बर्ड लाइफ सेंचुरी, ये मैंने डायरेक्टली लिखा। अब याद रखिएगा कि ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि यहां पर बेसिकली आपको प्रवासी पक्षी बहुत अधिक मात्रा में देखने के लिए मिलेंगे। और इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि प्रवासी पक्षी यहां पर देखने के लिए मिलते हैं, इंपॉर्टेंट ये है कि इस एरिया में बेसिकली ये प्रवासी पक्षी आते कहां से हैं और कौन-कौन से हैं। तो आप नाम याद रखिएगा, एक आपको मिलेगा साइबेरियन क्रेन, यहां पर एक आपको देखने के लिए मिलता है साइबेरियन क्रेन। सेकेंड आता है फ्लेमिंगो, है ना। इन सभी की फोटो आप एक बार गूगल में सर्च कर कर जरूर देखें। कारण यह है कि देखी हुई चीजें हमें हमेशा याद रहती हैं और साथ में लंबे समय तक ये याद रहती हैं, फ्लेमिंगो। और साथ में एक और मिलेगा आपको व्हाइट ईगल। ये यहाँ के प्रवासी पक्षी हैं जो कि आते कहाँ से हैं, तो बेसिकली अरल सागर वाला जो एरिया है एटलस में यदि आप देखेंगे तो आपको अरल सागर देखने के लिए मिलेगा। अरल सागर के अलावा जो कैस्पियन सागर है, काला सागर है, इस एरिया से ये प्रवासी पक्षी आते हैं, है ना। अब जब हम वर्ल्ड ज्योग्राफी क्लास करेंगे, सेम ऐसे ही जैसे हम इंडियन ज्योग्राफी क्लास कर रहे हैं, तो वहां पर मैं आपके साथ एक सूचना, एक जानकारी साझा करूंगा कि भाई ये कैस्पियन सागर कितने सागरों के साथ सीमा बनाता है। यदि आई थिंक मैं ये मानकर चल रहा हूं कि आपको पता है, है ना, और यदि पता है तो आप कमेंट सेक्शन में अपना आंसर ड्रॉप कर कर जरूर जाएं, मैं कमेंट सभी के रीड करता हूं। Is that clear? तो यहां पर ये चिल्का झील है, चिल्का झील के अंदर आपको नलबाना पक्षी विहार देखने के लिए मिलेगा और नलबाना पक्षी विहार मेनली जाना जाता है अपने प्रवासी पक्षियों के लिए, है ना। और ये प्रवासी पक्षियों का भी आईयूसीएन स्टेटस क्या है, इसको हम कभी और डिस्कस करेंगे, यानी कि जब स्पेशली हम इन पक्षियों के बारे में बात कर रहे होंगे तो वहां पर हम इसके बारे में डिस्कशन अवश्य करेंगे। Is that clear? अब यदि हम आगे बढ़ें तो इसी से नीचे, अर्थात इसी से दक्षिणी वाले भाग में आपको अंतिम क्षेत्र देखने के लिए मिलेगा, यानी कि अंतिम इंपॉर्टेंट क्षेत्र देखने के लिए मिलेगा, दैट इज कॉल्ड गोपालपुर। और इस गोपालपुर के बारे में क्या फैक्चुअल डेटा आपको याद रखना है, तो फैक्चुअल ही है ये, यहां पर मैं नोट डाउन कर देता हूं। ये है हमारा गोपालपुर और इसमें याद ये रखना है कि एक और महत्वपूर्ण रिवर यहां पर आपको देखने के लिए मिलती है, दैट इज कॉल्ड ऋषिकुल्या। और ये ऋषिकुल्या नदी अपना मुहाना बनाती है इसी गोपालपुर के समीप। यहां पर जो रिवर है इसका नाम है ऋषिकुल्या। तो याद रखें कि ये ऋषिकुल्या नदी गोपालपुर के समीप अपना मुहाना या फिर अपना माउथ या फिर अपना डेल्टा क्रिएट करती है, जो भी आपको बात याद रखनी हो। अब आगे चलते हैं। देखिएगा भीतरकनिका में एक चीज हमारी रह गई है कि जब आप एक्चुअल में भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान को देखेंगे, कहां गया भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, तो यहीं पर अंदर वाले पार्ट में आपको एक क्षेत्र देखने के लिए मिलेगा दैट इज कॉल्ड कटक। इस वाले एरिया में कहीं पर आपको देखने के लिए मिलता है ये कटक वाला क्षेत्र। ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि याद रखिएगा कि यह कटक जाना जाता है अभिनव वाराणसी के नाम से, है ना। मैं यहां पर नोट डाउन कर देता हूं कि यह है कटक वाला एरिया, और इसे कहा जाता है अभिनव वाराणसी। अब ये अभिनव वाराणसी क्या है भाई? तो याद रखें कि ये जो वाराणसी है ये एक्चुअल में दो नदियों के मध्य में स्थित देखने के लिए मिलता है, एक है वरुणा और एक है असी, दैट इज वाई इसका नाम पड़ा है वाराणसी ना। ठीक उसी प्रकार यह जो कटक है यह भी दो नदियों के मध्य में आपको देखने के लिए मिलता है, एक आती है हमारी महानदी और एक आती है हमारी कथा जोड़ी। महानदी व कठा जोड़ी नदियों के मध्य में यह स्थित है, दैट इज वाई इसको कहा जाता है अभिनव वाराणसी, है ना। इसके अलावा और भी कई कारण हैं, परंतु मेन रीजन यही निकल के आता है। इज दैट क्लियर? तो ये था हमारा उत्कल तट जो कि उड़ीसा राज्य में स्थित था, और इसके बारे में इतने फैक्ट आपको हमेशा याद रखना है। क्लियर? अब एक क्वेश्चन आपके मन में आ सकता है कि सर प्रीवियस वीडियो में आपने कहा था कि यहाँ के इंपॉर्टेंट पोर्ट्स को भी हम कवर करने का प्रयास करेंगे। तो जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि जो पोर्ट हैं वो बेसिकली आपको वेस्टर्न साइड ज्यादा देखने के लिए मिलेंगे कंपैरेटिवली ईस्टर्न साइड की, है ना। इसका कारण क्या था कि जो वेस्टर्न साइड था वहां पर सागरीय क्षेत्र अधिक नजदीक था और यहां पर सागर क्षेत्र दूर है। कारण यह है कि यहां पर विभिन्न नदियां अपना मुहाना बना रही हैं और यह निर्गमन तट का उदाहरण है। तो यहां पर जो हमारा पहला कोस्टल एरिया या फिर coastal plains समाप्त होता है यह उत्कल तट। इसके पश्चात हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होता है आंध्र प्रदेश का, और आंध्र प्रदेश में स्थित तटीय मैदान को बेसिकली कॉल किया जाता है, या तो इसे कॉल कर लिया जाता है आंध्रा तट डायरेक्टली, और आंध्रा तट नहीं तो इसे ही कहा जाता है उत्तरी सरकार तट, है ना, इसे ही कहा जाता है आंध्रा तट, या इसी को आप नाम देते हैं उत्तरी सरकार तट। अच्छा, ऐसा कर लेते हैं कि ये आंध्र तट यदि हम कवर अप करना चाहें तो ये वीडियो की लेंथ थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, और यदि वीडियो की लेंथ लंबी हो जाती है तो फिर स्टूडेंट इसको देख नहीं पाते हैं, तो इसको मैं जस्ट नेक्स्ट वीडियो में कवर कराऊंगा। अर्थात जो हमारा कल की क्लास रहेगी उसमें मैं इन पूरे टॉपिक्स को कवर कराऊंगा, जिसमें हम आंध्रा और साथ में कोरोमंडल तट के बारे में समझने का प्रयास करेंगे। तो आज की क्लास को मैं यहीं पर एंड करता हूं कि यह हमारा उड़ीसा वाला पोर्शन, और उड़ीसा वाले पोर्शन की पीडीएफ आपको मैंने बता दिया है कि इस टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दी जाएगी। आप एक बार इस टेलीग्राम चैनल को जाकर देखें जरूर, वहां पर प्रीवियस वीडियोस की भी सारी पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दी गई है। और यदि कोई भी डाउट होता है तो आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं यहां पर, और कम्युनिकेशन में आप मुझसे ये डाउट भी क्लियर कर सकते हैं। तो आने वाले वीडियोस में हम आंध्र प्रदेश, ताकि वीडियो की लेंथ लंबी ना हो जाए, आंध्र प्रदेश और साथ में तमिलनाडु वाले पोर्शन को कंप्लीट अप करने का प्रयास करेंगे, है ना। और साथ में ये पूरा यानी कि यही इसी स्लाइड में मैं कंटिन्यू करूंगा, तो हो सकता है कि ये स्लाइड आपको दो बार मिल जाए। जब तक के लिए यदि आपको ये कंटेंट पसंद आ रहा है, आपको ये पूरे वीडियोस नॉलेजेबल लग रहे हैं और वाकई में इनसे आपको हेल्प मिल रही है, तो आप इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करने का प्रयास करें, पॉजिटिव रिस्पॉन्स दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करें। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.